दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का awesome gyan hindi news चैनल में एक बार फिर से। तो दोस्तों आज हो गया 18 नवंबर 2019 दिन सोमवार का। बात कर लेते हैं आज के mukhya samachar today breaking news, India news headline updates की। कई सारी महत्वपूर्ण और काम की खबरें ध्यान से पूरे वीडियो के साथ आखिर तक जरूर बने रहेगा। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें मोदी सरकार की बड़ी घोषणाएं आई हैं, बड़ा नियम लागू किया है। इसके अलावा दोस्तों अलग अलग राज्यों से आई हुई बेहद सिलेक्ट करके लाई गई खबरें जो केवल और केवल आपके काम की है। एक एक करके हम आपको तमाम इन बड़ी खबरों के बारे में जानकारियां देंगे, पर उससे पहले आपसे एक निवेदन है दोस्तों, अगर आपको आज का mukhya samachar today breaking news अच्छा लगे तो जल्दी से इसको एक लाइक कर दे, क्योंकि आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ अपने व्हाट्सएप और फेसबुक पर जरूर शेयर करें। तो अच्छा, बात कर लेते हैं आज के माइंड क्विज के सवाल का। आज का सवाल है, आपको बताना है तेलंगाना की राजधानी कहाँ है। इसका जवाब आपको वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में देना और सही जवाब देने वालों को रैंडमली सिलेक्ट किया जाएगा और वो जीत सकते हैं एक बम्पर पुरस्कार। तो अब सीधे आ जाते हैं आज की ताजा बड़ी खबर की ओर। तो दोस्तों पहली बड़ी खबर निकल कर आ रही कि राम जन्मभूमि विवाद पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मुस्लिम पक्ष दो फाड़। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि अयोध्या में राम जन्मभूमि विवाद पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मुस्लिम पक्ष बटा नजर आने लगा है। आपको बता दें All India Muslim Personal Law Board ने इसे अनुचित बताते हुए नामंजूर कर दिया है। रविवार को लखनऊ में बोर्ड की कार्यकारिणी ने अहम बैठक कर निर्णय लिया है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर मुस्लिम पक्ष पुनर्विचार याचिका दायर करेगा और बोर्ड ने मस्जिद के लिए 5 एकड़ भूमि अन्यत्र लेने से भी यह कहते हुए इनकार कर दिया है कि यह शरीयत के खिलाफ है। हालांकि मुस्लिम पक्ष के पक्षकार इकबाल अंसारी ने कोर्ट के फैसले का सम्मान करते हुए कहा कि वह पुनर्विचार याचिका दाखिल करने के निर्णय से सहमत नहीं है। और आपको बता दें All India Muslim Personal Law Board की बैठक रविवार को नदवातुल उलमा में होनी थी, लेकिन प्रशासन ने अनुमति न मिलने की वजह से डालीगंज स्थित मुमताज पीजी कॉलेज में हुई। बड़ी खबर आ रही है वो अयोध्या से आ रही है। आपको बता दें कि अप्रैल 2020 से शुरू होगा निर्माण कार्य, ऐसे बनेगा राम मंदिर। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण अप्रैल 2020 में शुरू होकर साल 2022 तक पूरा हो सकता है। और न्यूज एजेंसी ANI ने सूत्रों के हवाले से ये जानकारी और खबर दी है। सुप्रीम कोर्ट ने 9 नवंबर को दिए गए फैसले में विवादित भूमि को हिंदुओं को देकर इस पर मंदिर निर्माण का रास्ता साफ कर दिया है। और अपने फैसले में कोर्ट ने केंद्र सरकार को यह निर्देश भी दिया है कि वो 3 महीने के अंदर योजना बनाए और मंदिर निर्माण के लिए एक ट्रस्ट का गठन करें। और दोस्तों वहीं अगली बड़ी खबर में आपको बता दें कि केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले ने कहा महाराष्ट्र में सरकार बनाने के लिए अमित शाह से बात की तो मिला ये जवाब। जी हां दोस्तों, आपको बता दें महाराष्ट्र में सरकार गठन को लेकर केंद्रीय मंत्री रामदास अठावले ने कहा कि मैंने अमित भाई भाजपा अध्यक्ष से बात की, मैंने कहा कि अगर आप मध्यस्थता करते हैं तो हम सरकार बना सकते हैं। इस पर अमित भाई ने कहा कि आप चिंता ना करें, सब कुछ अच्छा होगा, सरकार बनाने के लिए भाजपा और शिवसेना साथ आएंगे।
और आपको बता दें, उन्होंने कहा गौरतलब है कि महाराष्ट्र में सरकार के गठन को लेकर लंबे समय में उठापटक जारी है और यहां तक कि किसी पार्टी के सरकार नहीं बना पाने से झटका लगा और राज्य में राष्ट्रपति शासन लगा दिया गया और शिवसेना सत्ते में बराबर की भागीदारी चाहती थी, इसलिए वह 2.5-2.5 साल के लिए मुख्यमंत्री पद की मांग के लिए अड़ी हुई है। शिवसेना की इस मांग पर भाजपा के तैयार नहीं होने पर अब शिवसेना कांग्रेस और एनसीपी के साथ सरकार गठन के लिए तैयार हो रही है, लेकिन अब भाजपा और उसके साथ दलों ने राज्य में सरकार गठन की आस नहीं छोड़ी है। साहब को श्रद्धांजलि देने पहुंचे पूर्व सीएम देवेंद्र फडणवीस, शिवसेना के समर्थकों की नारेबाजी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि बाला साहब ठाकरे की स्मृति सभा में शिवसेना के अलावा भाजपा के नेता भी श्रद्धांजलि देने पहुंचे। कार्यक्रम में शामिल हुए महाराष्ट्र के पूर्व मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस को वापस आते वक्त शिवसैनिकों की ओर से नारेबाजी का सामना करना पड़ा। आपको बता दें, बाला साहब को श्रद्धांजलि देने के बाद जब फडणवीस कार्यक्रम स्थल से वापस जा रहे थे तभी उन्हें शिवसैनिकों की नारेबाजी का सामना करना पड़ा और कार्यक्रम उनके सामने कार्यकर्ता उनके सामने नारे लगा रहे थे कि सरकार किसकी, शिवसेना की। बता दें कि कार्यक्रम में फडणवीस के अलावा पंकजा मुंडे और विनोद तावड़े भी शामिल हुए। इसके साथ ही एनसीपी नेता छगन भुजबल और जयंत पाटिल, शिवसेना नेता संजय राउत और अरविंद सावंत ने बाला साहेब को श्रद्धांजलि अर्पित की और इस दौरान एक बार फिर से संजय राउत ने कहा कि महाराष्ट्र में शिवसेना पार्टी की तरफ से ही मुख्यमंत्री होगा। और दोस्तों वहीं अगली बड़ी खबर पाकिस्तान से आ रही है। आपको बता दें कि पाकिस्तान सरकार की नाक में दम करने वाले अल्ताफ हुसैन ने भारत से मांगी शरण, मोदी से लगाई गुहार। जी हां दोस्तों, आपको बता दें इंग्लैंड में निर्वासित जीवन बिता रहे पाकिस्तानी नेता एवं मुत्ताहिदा कौमी मूवमेंट के प्रमुख अल्ताफ हुसैन ने भारत से शरण मांगी है। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से गुजारिश की है कि वह उनके भारत में शरण दे दे और या फिर आर्थिक मदद प्रदान करे। मालूम हो कि पाकिस्तान में आतंकवाद के अपराध मामले में आरोपी अल्ताफ हुसैन इन दिनों लंदन में रह रहे हैं। और आपको बता दें कि हुसैन ने साल 2016 में यूके से पाकिस्तान में अपने अनुयायियों के लिए एक कथित घृणास्पद भाषण प्रसारित करने के साथ आरोप था और इसमें उन्होंने अपने अनुयायियों के से कानून हाथ में लेने का आह्वान किया था। आपको बता दें आतंकवाद के अपराध से जुड़े इस मामले में बीते 10 अक्टूबर को यूके के क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विसेज ने उनके खिलाफ आरोप तय किए थे और उनके खिलाफ आतंकवाद से जुड़े इस मामले में जून 2020 में मुकदमा चलने वाला है। और दोस्तों वहीं अगली बड़ी खबर मैं आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ AIMPLB दाखिल करेगा पुनर्विचार याचिका। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि All India Muslim Personal Law Board की लखनऊ में करीब 3 घंटे की बैठक के बाद सदस्यों ने अयोध्या पर सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर पुनर्विचार याचिका दायर करने पर सहमति जताई है और इसके साथ ही इन्होंने सुप्रीम कोर्ट के निर्णय पर भी उंगली उठाई है। आपको बता दें बैठक के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस में बोर्ड के सदस्यों ने मीडिया को संबोधित किया और सैयद कासिम रसूल इलियास के साथ बाबरी एक्शन कमेटी के संयोजक जफरियाब जिलानी ने मीडिया को संबोधित किया। इन्होंने कहा कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ All India Personal Law Board पुनर्विचार याचिका दाखिल करेगा और अयोध्या मामले को लेकर All India Personal Muslim Law Board review file करेगा। आपको बता दें All India Muslim Personal Law Board की आज करीब 3 घंटा चली बैठक में 45 सदस्य मौजूद थे और अयोध्या पर सुप्रीम कोर्ट से फैसले बोर्ड संतुष्ट नहीं है।
और दोस्तों वहीं अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही कि पीएम मोदी ने सभी मुद्दों पर चर्चा पर दिया भरोसा, विपक्ष ने उठाया ये मुद्दा। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि शीतकालीन सत्र से पहले सरकार की ओर से रविवार को बुलाई गई सर्वदलीय बैठक में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भरोसा दिया कि सरकार संसद में सभी मुद्दों पर चर्चा के लिए तैयार है। और वहीं विपक्ष ने लोकसभा के मौजूदा सांसद, नेशनल कॉन्फ्रेंस नेता व जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक अब्दुल्ला की हिरासत का मुद्दा उठाया और उन्हें सदन में भाग लेने की इजाजत दिए जाने की मांग भी की। आपको बता दें, लोकसभा में कांग्रेस संसदीय दल के नेता अधीर रंजन चौधरी के अनुसार विपक्ष के सत्र के दौरान आर्थिक मंदी, बेरोजगारी और कृषि संकट के मुद्दों पर चर्चा कराने की मांग की। बैठक में 27 दलों के नेताओं ने भाग लिया। और दोस्तों वहीं अगली बड़ी खबर आ रही है कि पूर्व सीएम मुफ्ती के बाद अब 34 राजनीतिक बंदियों को भी दूसरी जगह किया गया शिफ्ट। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि कश्मीर में ठंड बढ़ते ही होटल संटूर में हिरासत में रखे गए 34 राजनीतिक बंदियों को एमएलए हॉस्टल में शिफ्ट कर दिया गया है, क्योंकि होटल में भारी बर्फबारी के चलते ठंड से बचाव के सही प्रबंध नहीं थे। और बता दें कि प्रशासन ने सभी बंदियों को अनुच्छेद 370 हटाने से पहले ही हिरासत में लेकर होटल में रखा था। और दोस्तों वहीं अगली बड़ी खबर खेल की दुनिया से आ रही है। आपको बता दें कि एमएस धोनी पर गौतम गंभीर आरोप, उनकी वजह से नहीं पूरा कर पाया विश्व कप फाइनल में शतक। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि एमएस धोनी की कप्तानी में भारतीय क्रिकेट टीम ने साल 2011 में 28 वर्ष के बाद दूसरा वनडे विश्व कप खिताब जीता और ये भारतीय क्रिकेट फैंस के लिए कभी भूलने वाली बात नहीं है। और धोनी ने 2007 में T20 विश्व कप खिताब जीता था और उसके बाद इस सफलता की वजह से वो भारत के सबसे सफलतम कप्तान भी बने। और आपको बता दें, धोनी की इस दोनों जीत में जो एक बात कॉमन थी वो ये कि दोनों ही बार फाइनल मुकाबले में टीम इंडिया के ओपनर बल्लेबाज गौतम गंभीर ने शानदार पारी अपने देश के लिए खेली थी। तो दोस्तों मैं अगली बड़ी खबर की तरफ रुख कर लेते हैं जो कि दिल्ली से आ रही है। आपको बता दें कि ऑड इवन खत्म होने के पहले ही दिन जगह जगह जाम, लोगों को हुई दिक्कत। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि राजधानी दिल्ली में ऑड इवन योजना के खत्म होने के बाद शनिवार को कई जगहों पर लोगों को ट्रैफिक जाम का सामना करना पड़ा। शुक्रवार को ऑड इवन का आखिरी दिन था। यातायात पुलिस के एक अधिकारी ने बताया कि शनिवार को सुबह शाम के पीक समय के अलावा दिन में भी कई जगह जाम की स्थिति बनी रही। आपको बता दें कि शनिवार शाम को राष्ट्रीय राजमार्ग 9 पर जाम लगने से वाहनों की रफ्तार धीमी रही। मदर डेयरी से लेकर सराय काले खां तक जाम लगा रहा और जाम को लेकर लोगों में नाराजगी देखने को मिली। और वहीं डीएनडी आश्रम, धौला कुआं और कालिंदी कुंज आउटर रिंग रोड व एमबी रोड पर भी लोगों को जाम का सामना करना पड़ा। आपको बता दें, ऑड इवन समाप्त होने के बाद शनिवार को सड़क पर यातायात के दबाव की हालत तब थी जब शनिवार के कारण कई दफ्तरों में अवकाश था और लोगों का कहना है कि सोमवार को स्थिति और गंभीर हो सकती है। आपको बता दें, लाल बहादुर शास्त्री मार्ग फ्लाईओवर के नीचे आउटर रिंग रोड के पैरेलल दोनों ओर दोनों ओर से सीधे आवागमन बंद किए जाने के बावजूद जाम लगा रहा। तो दोस्तों, आप लोगों में से कितने लोगों को लगता है कि दिल्ली में जो सरकार ने ऑड इवन वाला फॉर्मूला लागू किया था, क्या वो हमेशा रहना चाहिए? इसका जवाब आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। तो चलिए अब जान लेते हैं अगली बड़ी खबर क्या आ रही है। तो दोस्तों, मैं अगली बड़ी खबर केरल से आ रही है। आपको बता दें कि अब केरल सरकार ने कहा है सबरीमाला मंदिर को आंदोलन का अखाड़ा नहीं बनने देंगे। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि केरल के प्रसिद्ध सबरीमाला मंदिर को शनिवार को श्रद्धालुओं के लिए खोल दिया गया है। भगवान अय्यप्पा के दर्शन के लिए रविवार को श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ पड़ी। मंदिर में सभी आयु की महिलाओं के प्रवेश को लेकर सुप्रीम कोर्ट के आदेश को देखते हुए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए हैं। लेकिन साथ ही केरल की वाम मोर्चा सरकार ने साफ कर दिया है कि इस बार वो सबरीमाला मंदिर को आंदोलन का अखाड़ा नहीं बनने देंगे। दोस्तों, वहीं अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि कश्मीर में आतंक का सफाया करने आ रही है रोबो आर्मी, दुश्मन के ठिकानों को कुछ इस तरह करा जाएगा ध्वस्त। जी हां दोस्तों, हम बात कर रहे हैं कश्मीर में रोबोट की। तो आपको बता दें कि भारतीय सेना ने कश्मीर घाटी में आतंक के समूल नाश के लिए अपनी रोबो आर्मी को उतारने की तैयारी कर ली है और ये रोबोट आतंकियों के गुप्त ठिकानों में घुसकर न केवल उनकी सही स्थिति बताएंगे बल्कि उसे तबाह भी करने में भी सक्षम होंगे। और खास बात यह है कि ये रोबो आर्मी इसी माह के अंत तक यहाँ उतार दी जाएगी। और आपको बता दें, ये रोबोट आतंक प्रभावित क्षेत्रों में सेना की आतंकरोधी यूनिट और सुरक्षा बलों के लिए सहायक सिद्ध होंगे। इसके साथ ही सेना को पूरी तरह से हाईटेक बनाने के कार्य भी गति आ जाएगी। और इसका ही नहीं, दुश्मन की घुसपैठ को विफल बनाने और पाकिस्तानी सेना के हमलों को नाकाम बनाने के लिए ये रोबोट काफी कारगर सिद्ध होंगे। तो दोस्तों, वहीं अगली बड़ी खबर आ रही है जो कि योजना से जुड़ी। आपको बता दें कि आयुष्मान भारत योजना में नहीं शामिल होगा महंगा इलाज है। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि स्वास्थ्य मंत्रालय ने प्रस्ताव को किया खारिज। तो दोस्तों, आपको बता दें कि स्वास्थ्य मंत्रालय ने आयुष्मान भारत के लाभार्थियों को महंगे इलाज वाली जानलेवा बीमारियों के लिए राष्ट्रीय आरोग्य निधि के तहत इलाज कराने के प्रस्ताव को खारिज कर दिया है। हालांकि मंत्रालय का कहना है कि ऐसे गंभीर रोगियों के लिए स्वास्थ्य बीमा योजना की 5 लाख की सीमा को बढ़ाकर उन्हें इलाज की सुविधा देने पर विचार अवश्य किया जा सकता है। आपको बता दें, एम्स और राष्ट्रीय स्वास्थ्य प्राधिकरण NHA ने मंत्रालय से अपील की थी कि आयुष्मान भारत के लाभार्थियों को ब्लड कैंसर और लीवर की गंभीर बीमारियों के इलाज की सुविधा नहीं मिल पाती है, क्योंकि इन बीमारियों को इस स्वास्थ्य बीमा योजना के तहत कवर नहीं किया जाता है। और दोस्तों, वहीं अगली खबर आ रही है कि यूजीसी की सख्ती के बाद भी नहीं थम रही रैगिंग की घटनाएं। इस साल दर्ज हो चुके हैं 950 मामले। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि रैगिंग पर सख्ती के बाद भी इससे जुड़ी घटनाएं फिलहाल थमती नहीं दिख रही हैं। ऐसे में यूजीसी ने इस मामले में अब राज्य सरकार को भी जवाबदेह बनाने की योजना बनाई है और पहली बार इसे लेकर सभी राज्यों के मुख्य सचिवों और उच्च शिक्षा सचिवों को चिट्ठी लिखकर मदद मांगी है, जिसमें रैगिंग मुक्त राज्य बनाने सहित इन नियमों को तोड़ने वालों के खिलाफ सख्ती से पेश आने को कहा है। और आपको बता दें, रैगिंग को लेकर यूजीसी की मुहिम अब तक विश्वविद्यालय और दूसरे उच्च शिक्षण संस्थानों तक ही सीमित है। और खास बात यह है कि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग यूजीसी ने राज्यों को यूं ही चिट्ठी लिखकर मदद नहीं मांगी है, बल्कि यह मदद तब मांगी है जब उसकी कोशिशों के बाद भी रैगिंग की घटनाओं में कोई खास कमी नहीं दिख रही है।
और दोस्तों वहीं अगली बड़ी खबर आपको बता दें कि पूर्व भाजपा विधायक के बेटे के घर की तलाशी, शनिवार को हुई थी गिरफ्तारी। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि Punjab and Maharashtra cooperative PMC bank घोटाले में मुंबई पुलिस की आर्थिक अपराध शाखा DOW ने पूर्व भाजपा विधायक सरदार तारा सिंह के बेटे रजनीत सिंह के घर की रविवार को तलाशी ली और इस मामले में रजनीत को शनिवार को ही गिरफ्तार किया गया। रजनीत PMC bank के निदेशक हैं। उन्हें रविवार को कोर्ट में पेश किया गया, जहां से 25 नवंबर तक के लिए पुलिस हिरासत में भेज दिया गया है। दोस्तों वहीं अगली बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि मार्च तक बिक जाएंगी एयर इंडिया और भारत पेट्रोलियम। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि सरकार एयर इंडिया और oil refiner Bharat petroleum corporation limited को बेचने की तैयारी में है और इस काम को मार्च तक पूरा कर लिया जाएगा। और आपको बता दें वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने अंग्रेजी अखबार टाइम्स ऑफ इंडिया को दिए इंटरव्यू में ये बात कही है। सरकार को इन दो कंपनियों की बिक्री से इस वित्त वर्ष में 1 लाख करोड़ के फायदे की उम्मीद है। आपको बता दें वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहा है कि एयर इंडिया की बिक्री प्रक्रिया शुरू होने से पहले निवेशक इसे लेकर उत्साहित हैं और हालांकि एयर इंडिया को बेचने की तैयारी पिछले साल से चल रही है, लेकिन तब निवेशकों ने इसे खरीदने में ज्यादा उत्साह नहीं दिखाया था। और आपको बता दें मालूम हो कि मौजूदा वित्त वर्ष में टैक्स कलेक्शन में गिरावट देखी गई है, जिसके बाद सरकार चाहती है कि विनिवेश और स्ट्रेटेजिक सेल के जरिए राजस्व जुटाया जाए। और दोस्तों मैं अगली बड़ी खबर में आपको बता दें कि आधार को प्रॉपर्टी के लेन देन से लिंक करना हो सकता है अनिवार्य, सरकार ला रही है नया कानून। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि प्रॉपर्टी बाजार में खरीद फरोख्त को लेकर होने वाले फर्जीवाड़ा और बेनामी संपत्ति से निपटने के लिए सरकार बड़ा कदम उठाने की तैयारी में है। दरअसल सरकार आधार को प्रॉपर्टी से लिंक कराने की तैयारी में है। अगर ऐसा होता है तो ये काले धन और मनी लॉन्ड्रिंग के खिलाफ एक बड़ा कदम होगा। आपको बता दें 2014 में मोदी सरकार के सत्ता में आने के बाद से काले धन पर लगातार शिकंजा कसा जा रहा है और इसकी जद में आने वाले पहला सेक्टर रियल एस्टेट है और रियल एस्टेट क्षेत्र में काले धन के बढ़ते प्रभाव से प्रॉपर्टी की कीमतें गिर गई हैं और ये आर्थिक मंदी का एक प्रमुख कारण रहा है। तो दोस्तों खबरों में आगे बढ़ने से पहले एक बार आपको फिर से याद दिला दें कि अगर आपने हमारे वीडियो को अब तक के लाइक नहीं किया तो प्लीज इसे जल्दी से लाइक कर दें कि जैसा कि मैंने कहा है आपका एक लाइक हमारे लिए बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण होता है। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से इसे सब्सक्राइब कर लें। तो बढ़ते हैं अब अगली बड़ी खबर की ओर। तो दोस्तों अगली बड़ी खबर में आपको बता दें कि अब हम बात कर लेते हैं कि टेलीविजन में आने वाले बहुत ही चर्चित शो के बारे में जिसका नाम है बिग बॉस। जी हाँ दोस्तों, आपको बता दें अरहान खान हुए बिग बॉस के घर से बेघर। आपको बता दें बिग बॉस 13 में इस हफ्ते मॉडल और एक्टर अरहान खान को घर से बेघर होना पड़ा है। बिग बॉस 13 के घर में एक्टर अरहान खान का सफर खत्म हो गया है और अरहान खान ने वाइल्ड कार्ड कंटेस्टेंट के रूप में घर में एंट्री की थी और अब वो शो में दिखाई नहीं देंगे। वीकेंड के वार के रविवार के एपिसोड में अरहान खान को रश्मि देसाई को छोड़कर जाते हुए दिखाई देंगे और वह कम वोटों के कारण घर वापस जा रहे हैं। अरहान की रश्मि देसाई की दोस्ती की बात कही जा रही थी। आपको बता दें समाचार पत्रों में यह भी आया है कि दोनों बिग बॉस में शादी करने वाले थे, हालांकि दोनों ने बाद में इस बात से इनकार कर दिया है। अरहान की लड़ाई सिद्धार्थ शुक्ला और असीम रियाज के साथ हुआ करती थी, लेकिन ऐसा लगता है कि ये बिग बॉस 13 में रहने वाले के लिए पर्याप्त नहीं था। आपको बता दें कि अब तक इस सीजन से निकाले जा चुके प्रतियोगियों में दिलजीत कौर, कोयना मित्रा, अबू मलिक, सिद्धार्थ डे, शेफाली बग्गा और तहसीन पुनावाला हैं। और दोस्तों वहीं अगली एक और बड़ी खबर आ रही महाराष्ट्र से। आपको बता दें कि महाराष्ट्र में कब बनेगी सरकार। जी हां, सोनिया पवार की मुलाकात पर टिकी निगाहें, जारी है महासंग्राम। जी हां दोस्तों, आपको बता दें कि महाराष्ट्र में शिवसेना, कांग्रेस और एनसीपी के बीच सरकार बनाने को लेकर न्यूनतम साझा कार्यक्रम तैयार है। सरकार बनाने का पूरा ब्लूप्रिंट लगभग तैयार है। इसके बावजूद राज्य में सरकार बनाने का सपना साकार नहीं हो पा रहा है। आपको बता दें, सवाल है आखिर इन तीनों दलों के बीच कौन सा ऐसा विवादास्पद मुद्दा है जिस पर तीनों पार्टियां एक टेबल पर नहीं आ पा रही हैं। आपको बता दें, राज्य में कांग्रेस और एनसीपी शिवसेना के बीच न्यूनतम साझा कार्यक्रम तय होने के बाद बताया गया कि तीन दल संयुक्त रूप से राज्यपाल से मिलेंगे। शनिवार को दोपहर के बाद अचानक खबर आई कि ये राज्यपाल के साथ ये साझा मुलाकात रद्द कर दी गई है। इसके पीछे कोई कारण नहीं बताया गया है।
तो दोस्तों ये थी अब तक की सभी बड़ी खबरों की अपडेट्स। today breaking news और लेटेस्ट खबरों को देखने के लिए हमारे channel awesome Gyan Hindi news channel से जुड़े रहिए और हमारे वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर दें अपने दोस्तों और रिलेटिव्स के साथ। तो दोस्तों फिर मिलेंगे काम की खबरों और सरकारी योजनाओं की एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।